Sorting Photos इवेंट को ऐड करने के बाद उसे इस तरह से ओपन कीजिए। ये विंडो सॉफ्टवेयर का एक्चुअल वर्क एरिया है। यहाँ पर इनपुट फोल्डर पाथ में स्टोर किए हुए फ़ोटोज़ देख पाएँगे। फ़ोटो का व्यू आप इस तरह से चेंज कर सकते हैं। प्रेफरेंसेस ऑप्शन से आप फ़ोटोज़ का डिफ़ॉल्ट व्यू फिक्स कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए preferences and help video refer कीजिए। अब फ़ोटो सॉर्टिंग स्टार्ट करते हैं। फ़ोटोज़ को एक एक करके या एक साथ कई फ़ोटोज़ को सिलेक्ट किया जा सकता है। फ़ोटोज़ को इस तरह से सिलेक्ट कीजिए। फ़ोटोज़ के बेहतर व्यू के लिए यहाँ से फ़ोटोज़ की थंबनेल साइज़ इंक्रीज कीजिए। फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद उसे सबसे पहले फोल्डर में मूव करते हैं। ऐसा करने के लिए आप कीबोर्ड की F1 की प्रेस कीजिए। नेम फोल्डर विंडो ओपन होगी। फोल्डर को नाम दीजिए और सेव बटन से फोल्डर को सेव कीजिए। सिलेक्ट किए हुए सारे फ़ोटोज़ इस फोल्डर में कॉपी किए जाएँगे। फ़ोटोज़ के ऊपर उस फोल्डर का नंबर दिखाई देगा, जिस फोल्डर में उसे सॉर्ट किया गया है। सॉफ्टवेयर की फंक्शनैलिटी के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। जब भी आप कोई सेम इवेंट के फ़ोटोज़ को सिलेक्ट करें, आपको उसे एक फोल्डर में कॉपी करना होगा, ताकि आप फ्यूचर में उनको एक साथ पा सके। यहाँ आप फोल्डर्स के 12 ऑप्शंस देख पाएँगे, जो कि F1 से लेकर F12 तक है। कुछ और फ़ोटोज़ को कॉपी करते हैं। पहले कुछ फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कीजिए और जिस फोल्डर में आप उसे कॉपी करना चाहते हैं, उसके की को प्रेस कीजिए, जैसे F2 या F3 और फ़ोटोज़ को सॉर्ट कीजिए। फोल्डर को नाम दीजिए और सेव कीजिए। अगर कोई फ़ोटो मल्टीपल फोल्डर्स में सॉर्ट किया गया है तो उस पर उन सारे फोल्डर्स का इंडिकेटर अपीयर होगा। अगर कोई फ़ोटो गलती से किसी फोल्डर में सॉर्ट किया गया है तो उसे उस फोल्डर से डिलीट भी किया जा सकता है। फ़ोटो को डिलीट करने के लिए पहले उस फोल्डर को सिलेक्ट कीजिए, अब उस फ़ोटो को सिलेक्ट कीजिए, डिलीट बटन से फ़ोटो को डिलीट कीजिए। फ़ोटो डिलीट करने के लिए कंफर्मेशन पूछा जाएगा। यस पर क्लिक करके फ़ोटो को डिलीट कीजिए। किसी भी फ़ोटो को डिलीट करने के बाद सोर्स पाथ में उस फ़ोटो के ऊपर का फोल्डर इंडिकेटर चला जाएगा। ऐड बटन से आप फोल्डर्स को एडवांस में रीनेम भी कर सकते हैं ताकि आप बाद में सिर्फ़ फ़ोटो सॉर्टिंग कर पाए। फोल्डर को रीनेम करने के लिए पहले उसे सिलेक्ट कीजिए और रीनेम ऑप्शन से फोल्डर को रीनेम कीजिए। सारे फोल्डर्स इस तरह से रीनेम कीजिए। अब सिर्फ़ फ़ोटोज़ को सॉर्ट करना बाकी है। कुछ और फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कीजिए और उन्हें मनचाहे फोल्डर में की के सहारे इस तरह से सारे फ़ोटोज़ को फोल्डर में सॉर्ट कीजिए। अगर कोई फोल्डर सही तरीके से नहीं बना है और आप उसे डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट बटन से फोल्डर को डिलीट किया जा सकता है।
फोल्डर को सिलेक्ट कीजिए। फोल्डर में सॉर्ट किए गए सारे फ़ोटोज़ आपको दिखाई देंगे। डिलीट बटन से फोल्डर को डिलीट कीजिए। फोल्डर डिलीट करने पर वो हमेशा के लिए आपके कंप्यूटर से डिलीट हो जाएगा। इंडिविजुअल फोल्डर में सॉर्ट किए हुए फ़ोटोज़ को आप उस फोल्डर पे क्लिक करके देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर मेहंदी फोल्डर को ओपन किया गया है। हर एक फोल्डर में आपको जो फ़ोटोज़ दिखाई दे रहे हैं, वो सारे फ़ोटोज़ अपलोड किए जाएँगे। इन फ़ोटोज़ को आप प्री सिलेक्ट भी कर सकते हैं और क्लाइंट का काम और भी आसान कर सकते हैं। अगर किसी फ़ोटो के बारे में आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप फ़ोटो पे कमेंट लिख सकते हैं। क्लाइंट आपकी कमेंट देख पाएगा और उस पर अपना रिप्लाई भी लिख पाएगा। यहाँ पर एक कमेंट ऐड की गई है। अब इनपुट फ़ोटो फोल्डर में जाइए। इसके लिए photo source all photos button पे क्लिक कीजिए। इनपुट फ़ोटोज़ का सोर्स पाथ देखने के लिए इस आइकॉन पर क्लिक कीजिए। रिसेंटली आपने जितने सोर्स पाथ एक्सेस किए हैं, उन्हें आप यहाँ पर देख पाएँगे। इनपुट फ़ोटो फोल्डर का पाथ आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। ब्राउज बटन पर क्लिक करके ब्राउज कीजिए और नए इनपुट फ़ोटो फोल्डर का पाथ दीजिए। आप फ़ोटोज़ को सॉर्ट बाय बटन से date, modified time, name, size, type, orientation और सिलेक्शन के मुताबिक असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में भी सॉर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप चॉइस्ड ऑप्शन से फ़ोटो के चॉइस्ड स्टेटस के मुताबिक सॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ आप फ़ोटो सिलेक्शन का काउंट देख पाएँगे। ये इंडिकेटर हाइलाइटर फ़ोटो की पोजीशन शो करता है। फोल्डर के लिस्ट के ऊपर आप कई तरह के इंडिकेटर्स देख पाएँगे। फोल्डर इंडिकेटर फोल्डर्स का काउंट शो करता है। Photos इंडिकेटर सॉर्ट किए हुए फ़ोटोज़ का काउंट शो करता है। चॉइस्ड इंडिकेटर चॉइस किए हुए फ़ोटोज़ का काउंट शो करता है। हर एक फोल्डर नेम के सामने आप ब्रैकेट में दो फिगर्स देख पाएँगे। पहली फिगर उस फोल्डर में चॉइस किए हुए फ़ोटोज़ का काउंट है। दूसरी फिगर उस फोल्डर में सॉर्ट किए गए फ़ोटोज़ का काउंट है। अगर किसी फोल्डर में कोई फ़ोटो चॉइस किया गया है तो यहाँ पर आप चॉइस का आइकॉन देख पाएँगे। अगर किसी फोल्डर में किसी फ़ोटो पे कमेंट की गई है तो यहाँ पर आप कमेंट आइकॉन देख पाएँगे। फ़ोटो को रोटेट करने के लिए उन्हें सिलेक्ट कीजिए और रोटेट क्लॉकवाइज आइकॉन से उन्हें रोटेट कीजिए। इस तरह से आप फ़ोटो को काउंटर क्लॉकवाइज भी रोटेट कर सकते हैं। बैक बटन से आप चॉइस एक्सप्रेस के होम स्क्रीन पे जा सकते हैं। इस तरह से फ़ोटोज़ को सॉर्ट करके अपलोड करने के लिए रेडी किया जा सकता है। जब आपके फ़ोटोज़ सॉर्ट हो जाए, प्रोजेक्ट को सेव कीजिए। डन बटन पे क्लिक कीजिए। सेव बटन से प्रोजेक्ट को सेव कीजिए। इवेंट सक्सेसफुली सेव हो जाएगा। होम बटन से आप सॉफ्टवेयर के होम स्क्रीन पे जा सकते हैं, जहां आप आपके द्वारा क्रिएट किए गए इवेंट्स देख सकते हैं।